क्या हाल है दोस्तों, आ गए हूँ एक और नई वीडियो के साथ और आज की वीडियो में एक बार फिर से एक नए डिवाइस के बारे में बात करने वाले हैं जो कि तीस हज़ार के अंदर आने वाला सबसे बेस्ट डिवाइस होगा और इस प्राइस पॉइंट पे आपको ऐसी डिटेल्स कहीं पर भी नहीं मिलेगी। मैं बात करने वाला हूँ Redmi के K60 फ़ोन के बारे में। तो ऐसे इसके अंदर क्या फीचर है जो कि इसे नंबर वन रैंक पे ले आते हैं, जो कि अगर हम देखें तो ये फ़ोन जो है कि आपको Redmi K60 के नाम से भी इंडिया के अंदर देखने को मिल सकता है और पोको की रीब्रांड होकर भी जो है कि इंडिया के अंदर आ सकता है। बाकी आज हम इसी फ़ोन के बारे में बात करने वाले हैं। काफ़ी सारी इंटरेस्टिंग डिटेल्स इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं। जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो, फटाफट से वीडियो शुरू करते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को सेट कर लेना ताकि ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियोस आपके पास आती रहे। गाइस सबसे पहले तो इस फोन का लुक बहुत ज़्यादा डिफरेंट है, क्योंकि अभी तक ऐसा लुक आपको किसी भी फ़ोन में देखने को नहीं मिलेगा। काफ़ी यूनिक कैमरा लेआउट और कैमरा के ऊपर ही यहाँ पे आपको मेटल की फ्रेम देखने को मिल जाती है। बैक साइड में आप देखोगे ग्लास देखने को मिल जाता है, नीचे की साइड आपको ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है और साइड से आप देखोगे तो जो करव फ्रेम है थोड़ी और ग्रिप भी काफ़ी अच्छी रहेगी। काफ़ी अमेजिंग लुक यहाँ पे आपको बैक साइड से देखने को मिलेगा। ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप है और फ्लैश लाइट है। बाकी फ्रेम के अंदर आपको एक साइड में पावर बटन और वॉल्यूम रोकर देखने को मिल जाता है। नीचे की साइड आप देखते हो तो speaker, C type charging port, microphone और सिम ट्रे आपको नीचे की साइड देखने को मिल जाती है। ऊपर की साइड आप देखते हो तो यहाँ पे आपको सेकेंडरी माइक्रोफोन देखने को मिल जाता है, स्पीकर देखने को मिल जाता है, I R blaster यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपको स्टेरियो स्पीकर्स देखने को मिल जाते हैं। बाकी एक साइड से जो फ्रेम है वो पूरी फ्लैट देखने को मिलेगी। बाहर से आप देखोगे बॉडी लैंग्वेज इसकी देखोगे काफ़ी इंटरेस्टिंग लुक यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। अब सामने की साइड से आप देखते हो तो काफ़ी अच्छी खासी साइज़ की डिस्प्ले यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी। चिन जो है वो आ, मैं नॉर्मली ही बोलूँगा बहुत ज़्यादा भी नहीं है और बिल्कुल कम भी नहीं है, मीडियम ही यहाँ पे आप बोल सकते हो। और ऊपर की साइड यहाँ पे आपको पंच होल देखने को मिल जाता है। अगर यहाँ पे डिस्प्ले डिटेल्स की बात करते हैं काफ़ी अमेजिंग है। यहाँ पे आपको 6.7 इंचेस की full H D plus one twenty hertz वाली एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाती है। 12 बीट वाली एमोलेड डिस्प्ले है इसके अंदर। काफ़ी अच्छे कलर्स यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे। Dolby Vision H D R ten plus और चौदह सौ नीट्स की यहाँ पे आपको पीक ब्राइटनेस देखने को मिल जाती है। 87.5% का यहाँ पे आपको स्क्रीन टू बॉडी रेशियो देखने को मिलेगा। मैंने बोला था कि इस प्राइस रेंज में जब आप तीस हज़ार के अंदर कोई भी डिवाइसेस देखते हो तो डिस्प्ले की ऐसी डिटेल्स आपको देखने को नहीं मिलती जो कि इस फ़ोन के अंदर है। और इससे भी बहुत ही ज़्यादा बड़ी बात यह है कि आप तीस हज़ार के अंदर जाते हो फ़ोन लेने तो उनके अंदर जो है कि प्रोसेसर इतने ज़्यादा बड़े नहीं देखने को मिलते, लेकिन इस फ़ोन के अंदर आप देखोगे तो Qualcomm Snapdragon eight Gen one का यहाँ पे आपको फोर एन एम पे बेस्ड है प्रोसेसर देखने को मिलेगा। काफ़ी पावरफुल प्रोसेसर है। तीस हज़ार के अंदर आप देखोगे वैल्यू फॉर मनी ये फोन बन जाता है। स्टोरेज रैम की यहाँ पे आपको मल्टीपल ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं। एट जी बी से लेके जो है कि सिक्सटीन जी बी तक की रैम यहाँ पे आपको देखने को मिल जाती है। One twenty eight G B storage से लेके यहाँ पे फाइव ट्वेल्व जी बी तक की स्टोरेज आपको देखने को मिल जाती है। मल्टीपल ऑप्शंस हैं जो आप चाहो वो ले सकते हो। कहानी यहीं पे खत्म नहीं होती है। बैटरी डिपार्टमेंट की अगर बात करते हो तो यहाँ पे भी बहुत कुछ चेंजेस आपको देखने को मिलेगा। पाँच हज़ार पाँच सौ एम एच की यहाँ पे आपको बैटरी देखने को मिलेगी। काफ़ी बड़ी बैटरी है और सिक्सटी सेवन वोल्टेज की यहाँ पे आपको फास्ट चार्जिंग देखने को मिलेगी।
और थर्टी वोल्टेज की यहाँ पे आपको वायरलेस चार्जिंग देखने को मिलेगी। बैटरी के फीचर्स भी यहाँ पे आपको काफ़ी अच्छे खासे देखने को मिल जाते हैं। अगर आप देखते हो यहाँ पे बैक कैमराज के अंदर तो यहाँ पे ट्रिपल कैमरा सेटअप है, सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का यहाँ पे आपको मेन कैमरा देखने को मिलेगा। ओ I S ported है, एट मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड है और टू मेगापिक्सल का यहाँ पे आपको मैक्रो लेंस देखने को मिलेगा। इसके अंदर आप एट के वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हो, ट्वेंटी फोर एफ में फोर के वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हो, थर्टी एफ और सिक्सटी एफ में। तो बैक साइड जो कैमरा डिजाइन है वो भी काफ़ी अच्छा है और कैमरा डिटेल भी यहाँ पे आपको काफ़ी अच्छी खासी देखने को मिल जाती है। उसी के साथ आप सेल्फी कैमरा देखते हो तो यहाँ पे आपको 16 मेगापिक्सल का यहाँ पे आपको सेल्फी कैमरा देखने को मिलेगा। तो अभी तक ये फ़ोन इंडिया के अंदर आया नहीं है और क्या कैसे आएगा, रीब्रांड होके आएगा या फिर redmi K60 series के अंदर ही होगा, अभी टाइम लगेगा, जब आएगा तब पता चलेगा। लेकिन डिटेल बहुत ज़्यादा अमेजिंग है। अभी तक जो है कि जितनी भी डिटेल सामने निकल के आई है उन्हें से यही पता चलता है कि तीस हज़ार के अंदर होगा। अगर ये फ़ोन तीस हज़ार के अंदर होता है ये नंबर वन रैंक अचीव करेगा, डेफिनेटली करेगा। बहुत ज़्यादा अमेजिंग डिटेल्स है इस फ़ोन के अंदर। डिटेल और प्राइसिंग देखते हुए मुझे ये काफ़ी अच्छा लगा है, लुक भी काफ़ी अच्छा है। बाकी आपको ये डिटेल सुन के और प्राइस सुन के कैसा लगा है वो भी आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। आज के लिए इतना ही। आपको वीडियो कैसी लगी है कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक कमेंट से मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।